इंदोर जाबवा जिले की रहने वाले साथ वर्ष की नाबारिक लड़गी के साथ दुश्कर्म और हत्या करने वाले अपराधियों को गिरफता कर फासी की सजा देने के संबंद में हिंदू यूवा जंजाती संगठन के लोगों ने कलेक्टर को सौपा ग्याबन हिंदू यूवा जंजाती संगठन के लोग आज दो पहर में इंदोर कलेक्टर कारेले पहुँचे जहां उन्होंने बताये कि जाबव जिले के मेक नगाए जनपत पंचायट के ग्राम लोगावा खराडी फल्या निवासी मजदूर के लिए गुजराती के मोर्भी जिले एक में कार खाने में मजदूरी के लिए गये थे जहां पर उनकी साथ वर्षी नाबालिक लड़की का 18 जनवरी 2021 को अपरण हो गया उन्होंने पुलिस में रिपोर्ट दर्ज करवाई जहां 21 जनवरी को 15 पोल के पास बच्छी की लाश परामत होई थी मामले में आरोपी पिलिस की रिपोर्ट है हमारे समाज के मजदूर लोग गुजरात में सूरत शेहर में मजदूरी करने कहते हैं वहां उनकी एक साथ वर्षी पुत्री के साथ में बलात कर गिया और उसकी हत्या की गई जिसके विरुद हम कलेक्टर मोहदे को मुख्य मंतरी को ग्यापन देना आया है जिसके खिलाब उचित से उचित करवाई हो एव 말씀 परिवार को उचित से उचित मुआ जा मिले पस जो करन करा हैं उन लोगों को क्चम दूख्य अगे से इसके लिए भी ठोस कदम उठाया सरकार इसके लिए भी हम कलेक्टर मोहोदे से निवेदन करेंगे अज हम यहां पर ग्यापन इसलिए देने आये हैं कि हमारे जभवा जिले के मेगनगर पंचायद के वेक्ति काम करने के लिए सूरत गए थे वहाँ पर उनके साथ वर्ष बालिका के साथ बहुत दूसक्रम हुआ उनके साथ बलतकार हुआ और रेप का कांड हुआ तो हम यही मांग कर रहे हैं कि उन प्राजियों को सजा दी जाए और परिवार को उचित मुवजा दिया जाए हम हिंदू युवा जन जाती संगठन से हैं हिंदू युवा जन जाती संगठन इंदौर करम करा वो लोग कौन थे करम करा वो लोग तो उनको हम भी नहीं जानते लेकिन करा है आप नहीं पर ग्यापन देने आए लिए आप नहीं पर ग्यापन देने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें